Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही हमारी TYBCom class semester 6 की कंप्लीट Cost Accounting की सीरीज। बात करने वाले हैं Standard Costing। आज का सम इंपॉर्टेंट होने वाला है जिन बच्चों को कल की क्लास नहीं समझ में आई थी। पर यूनिट का कॉन्सेप्ट है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस अगर बने तो बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, इसलिए सजेशन यही है कि हर एक बच्चा एंडिंग तक का वीडियो देखे आज की क्लास को। क्लियर क्लियर है? I think clear concept होना चाहिए हर एक बच्चे का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का sum. From the following calculate labour variances. Labour variances की जब बात की है तो इसका मतलब आपसे ये बताना चाहते हैं भाई उन्हें टोटल चाहिए। सब बता दो भाई, कॉस्ट, रेट, इफिशियंसी, तीनों वेरिएंसेस की बात कर रहे हैं। अब जरा ध्यान दो कि ये इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट निकल के आता है, क्या डाउट हो सकता है, किस टॉपिक में डाउट हो सकता है, वो क्लियर करेंगे। जब ये क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करते हैं, देखो इधर बिना वर्किंग के आपको सिखा दे भाई, जिन बच्चों को वर्किंग नहीं समझ में आई थी डायरेक्टली कैलसी पे आंसर सिखा दूंगा, सीधा कैलसी ले लो, इसलिए कैलसी पहले से ही वीडियो स्टार्ट होते ही कैलसी ले लियो। देखो जरा क्या इस टाइप के क्वेश्चंस कैसे करना है। Standard hours for 6 unit, 6 unit का डिटेल दे के रखा है, मतलब 6 यूनिट बनाने के लिए अपने को इतना टाइम लग रहा है। स्टैंडर्ड रेट पर यूनिट, ये सबसे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है कुछ बच्चों के माइंड में, बट इजी माइंड में देखो कैसे फिट करा दूंगा मैं, बहुत ईजी बहुत सिंपल तरीके से। जब आपको इस टाइप के क्वेश्चन आए, पहले तो थोड़ा समझ लेना है, बट सर समझ में नहीं आ रहा है, मिस्टेक हो जा रहा है, माइंड से निकल जा रहा है, तो आपका एकदम ईजी आंसर है भाई। कैसे, जरा ध्यान दो, जो आपका ये रेट है 5.60 कैलसी पे ले लिया करो, जितना भी रेट होगा, कुछ भी रेट होगा पर यूनिट का, वो हमेशा कैलसी पे ले लिया करो। मल्टीप्लाई जितने यूनिट का डिटेल आपको दिया होगा मल्टीप्लाई कर लेना उतने से, 6 से जो भी आंसर मिला आपको 33.6 मिला समथिंग, जो भी आया लिख लिया, डिवाइड बाई, वो तो ऑलरेडी आ ही जाएगा, लिख, लिखना नहीं है, वो तो ऑलरेडी आ जाएगा ना मल्टीप्लाई करने पे, मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा, डिवाइड बाई 42, 0.8, यही आंसर आया और यही आपका आंसर भी है। ये आया आपका क्या, ध्यान रखना स्टैंडर्ड रेट, क्योंकि स्टैंडर्ड रेट ध्यान रखना पर यूनिट है, बट labourvariance बताता है हमें पर आवर चाहिए, तो पर आवर का कॉन्सेप्ट कितना निकल के आया 0.8। अगर मैं पूछूं किसी बच्चे को कोई डाउट है यहाँ तक, बिल्कुल नहीं होना चाहिए सर, नहीं समझा, फिर से चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं, आराम से हर एक कॉन्सेप्ट अगर आप यहाँ पे आओ तो समझ के जाना है अपने को। जब भी पर यूनिट का डिटेल देखो, labourvariances पहले माइंड में सेट कर लो, labourvariances पर आवर की बात करता है, बहुत जल्दबाजी में गलत डिसीजन नहीं लेना है। और सेकंड चीज़ मैंने बताया था, पहचान वैसे ही पता चलेगी, यहाँ पे जो पर आवर का डिटेल है जीरो पॉइंट कितना एट है, ये 5.60, इतना डिफरेंस आपको नहीं देखने मिलता है।
इतना डिफरेंस कभी भी नहीं देखने मिलेगा। तो याद रखना, बहुत जल्दबाजी में बच्चे डिसीजन मीन्स ये नोट ही नहीं करते पर यूनिट का है। जब भी पर यूनिट का कॉन्सेप्ट आपके लिए बनेगा तो उस कॉन्सेप्ट में जितना भी रुपीस दिया रहेगा कैलसी पे 5.60 लिख लिया करो, मल्टीप्लाई जितने यूनिट का डिटेल है 6 डिवाइड बाई जितना टाइम दिया होगा 42, तो आ जाएगा सीधा आंसर 0.8। बोले तो 0.80 या फिर 0.8 बोलो। ये स्टैंडर्ड का रेट, ये स्टैंडर्ड का रेट सेम होता है, ये तो हर एक बच्चे को पता होगा। क्लियर है? बिल्कुल सर। आगे का डिटेल भाई टाइम कितना लगने वाला दिया था सिर्फ 42, क्लियर है कि नहीं? कॉस्ट निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक्चुअल की बात करते हैं, 2100 यूनिट दिया है, 2100 यूनिट्स की बात करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कितना टाइम लग रहा है? 14,500। एक्चुअल की बात हो रही है, एक्चुअल की बात हो रही है। और इसका रेट कितना है? 0.85, 0.85। क्लियर है? एक छोटा डिटेल अभी जो हमने नहीं लिखा, ये स्टैंडर्ड था ना, वो मेरा 6 यूनिट्स का था। क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है? सबसे इंपॉर्टेंट आपका यही पार्ट होता है कि ये टेबल आप रेडी कर लो। तो देखो इधर पहले यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, मल्टीप्लाई करके कॉस्ट निकालना आसान है। 14,500 इंटू 0.85 किया तो one two twelve thousand three hundred twenty five. किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? ये कॉस्ट निकालना कोई दिक्कत है सर? इजीली मल्टीप्लाई करके आ जाएगा। 42 टू इंटू ज़ीरो पॉइंट एट किया, 33.6 आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं आपसे पूछूं भाई, ये स्टैंडर्ड पता करना इजी है, बिल्कुल सिंपल। मैंने ये बताया था जो एक्चुअल का यूनिट है वही स्टैंडर्ड में आपको लिखना है। 2100 यूनिट्स की आप यहाँ पे भी बात कर दो, क्लियर है? सबसे हार्ड बच्चों को ये लग रहा है कि ये वैसे जो बच्चे कनेक्ट हैं हार्ड कोई नहीं कॉन्सेप्ट है, क्रॉस चलना भाई आपका यूनिट 2100 मल्टीप्लाई ये टाइम जो रहेगा 42, 2100 मल्टीप्लाई 42 डिवाइड बाई आपका ये यूनिट बोले तो 6, 14700। इजी आंसर आया कि नहीं आया? फिर से सीखते, 2100, 2100 लिया, मल्टीप्लाई कर लेना है 2100 मल्टीप्लाई करना है, ये टाइम जो दिया होगा 42 डिवाइड बाई कर लेना है यूनिट, बोले तो कितना है 6 आ जाएगा 14700, 14700 आ गया। मल्टीप्लाई अगर कर दूंगा 0.8 मल्टीप्लाई 0.8 तो आपका आंसर आ जाएगा 11760, 11760 आ गया यह टेबल। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपके लिए यही बनता है। अगर मैं पूछूं किसी बच्चे को ये डाउट कन्फ्यूजन है क्या, नहीं होना चाहिए। जो है भी यहाँ सेटल कर लेते हैं ना वर्किंग पार्ट में। कहाँ पे सेट करेंगे? वर्किंग नोट में। अब देखो वर्किंग नोट मैंने टेबल बना के लास्ट में कर रहा हूँ। अब जो बच्चे एक्टिव होंगे, एक्टिव का मतलब जो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा उनको पता चला गया कि कितना वर्किंग एक्चुअली हमें बनाना है। एक वर्किंग तो ये बनानी है कि आपने 0.8 का रेट निकाला है, क्लियर है। सेकंड वर्किंग निकालने का आपने ये कॉस्ट कैसे निकाला, मल्टीप्लाई करके ही निकाला, बट करके दिखाना पड़ेगा, क्लियर है। थर्ड वर्किंग आएगा कि ये 14700 आपने जो क्रॉस किया था ना, ये कैसे किया था उसकी वर्किंग, मतलब तीन वर्किंग आपके पास यहाँ पे रेडी है।
पहली वर्किंग आपका ये वाला कॉन्सेप्ट जो आपने किया था 5.60 मल्टीप्लाई 6 डिवाइड बाई 42, ये करना है। इसकी वर्किंग कैसे करना है, क्वेश्चन पहले लिख लो। 6 यूनिट का 42 आवर्स लिख लो पहले, क्या है, 6 यूनिट का कितना टाइम लग रहा है भाई, 42 आवर्स। इसका दो टाइप का वर्किंग पॉसिबल है, दोनों टाइप से सीखेंगे, क्लियर है कि नहीं। तो एक, एक यूनिट का चार्ज कितना दिया था, रुपीज 5.60, कितना दिया था, 5.60। तो मैंने आपको क्या बताया था, जितना यूनिट दिया है आप उतने यूनिट का पहले फाइंड आउट किया करो। 6 यूनिट का रेट कितना, तो मैंने क्या बताया था, 5.60 मल्टीप्लाई 6, तो आपको भी यही करना है, 5.60 मल्टीप्लाई 6, तो कितना आ जाएगा, 5.60 मल्टीप्लाई 6 किया, thirty three point three, sorry thirty three point six इतना आया था। ये क्या निकाला आपने, 6 यूनिट का चार्ज निकाला। तो भाई 6 यूनिट में कितना, कितने घंटे लग रहे थे, 42। इसका मतलब ये होता है कि भाई 42 आवर्स का पेमेंट कितना है आपका, 33.6 रुपीज़। तो इजी है 1 आवर का पेमेंट निकालना, कैसे, 33.6 डिवाइड बाई 42, कितना आया था, 0.8। अब किसी को बच्चे को अगर ये वर्किंग भी टफ लग रहा होगा कि सर ये बहुत ज़्यादा हार्ड है, कुछ इजी वे में भी इसी वर्किंग को बता दो, तो उनके लिए दूसरा ऑप्शन है भाई, आप इतना अगर नहीं लिखना चाहते तो दूसरा, बट वर्किंग कर देना, नहीं तो मार्क्स कट जाएगा। जो मैंने क्रॉस का कॉन्सेप्ट आपको सिखाया था ना, क्वेश्चन कुछ इसी फॉर्म में दिया था आपको, 6 यूनिट का क्वेश्चन पहले लिख लेना, डायरेक्टली मत लिख देना। पहले क्वेश्चन आपको जो दिया था ना, इतना तो डिटेल पहले आप लिख लिया करो, ये दिया था, और सेकेंड 1 यूनिट का चार्ज दे के रखा था भाई, 1 यूनिट के पीछे कितना, रुपीज़ 5.60। अब इतना आपको नहीं समझ में आ रहा है, मतलब आप कंफर्टेबल नहीं फील कर रहे हो, तो दूसरा ऑप्शन मैं दे रहा हूँ आपको। आपको सीधा क्या कर देना है भाई, पर आवर का आप क्या ढूंढ रहे हो, रेट ना। लिखने के बाद जो आपको मैंने कॉन्सेप्ट बताया, क्या बताया कॉन्सेप्ट आपको, 5.60 कैल्सी पे ही बताया ना, मल्टीप्लाई आप क्या करोगे 6 और डिवाइड बाई 42, डायरेक्टली लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, कोई मार्क्स नहीं कट होगा, ये चीज़ माइंड में रख लो, कोई मार्क्स नहीं कट होने वाला, मार्क्स पूरा मिलेगा। तो 5.60 मल्टीप्लाई 6 डिवाइड बाई 42 कर दोगे, 0.8 आया। अब इससे इजी नहीं बता पाऊंगा मैं। अब कोई बच्चा पूछे कि सर इससे भी आसान बता दो, अब इससे इजी पॉसिबल नहीं है। क्लियर है कि नहीं? आई थिंक क्लियर कॉन्सेप्ट होगा यहाँ तक। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन लग रहा है 0.8 का वर्किंग करने में? क्लियर है? अब सेकंड मैंने आपसे क्या बताया था, सेकंड आपको क्या बताया, पहले ये पार्ट आप नोट करो, ये चीज़ नोट कर लो, इसको मैं हटाने वाला हूँ, ये पहले आप नोट कर लो। आपको एग्जाम में जो मेथड, अभी देखो एक और मेथड था, बट मुझे लगता है कि सबसे बच्चों को जिनका मैथ्स उतना बेस्ट नहीं है तो उनको ये मेथड सबसे ईजी लगा होगा। अब इससे ईजी मेथड नहीं है, नोट कर लो पहले आप। वर्किंग नोट नंबर ये हमारा वन है, जिसमें हम लोगों ने जीरो पॉइंट एट ये कहाँ से आया है उसका वर्किंग कर लिया। चलिए नोट कर लिया आपने, आई थिंक हर एक बच्चे ने नोट कर लिया होगा। नोट कर लो, नोट कर लो आप। चलिए हो गया, आई थिंक हो गया रहेगा हर एक बच्चे का नोट। अब सेकंड वर्किंग की ज़रा बात करते हैं। चलिए सेकंड वर्किंग, सेकंड वर्किंग की आपने कॉस्ट कैसे निकाला है, तो आप बोलोगे सर कॉस्ट का फॉर्मूला अप्लाई किया था, कॉस्ट का formula actual hour means hours into rate. तो आपको तीनों का वर्किंग करना पड़ेगा क्योंकि आपने तीन निकाला है। सबसे पहले आपने इसका ये निकाला स्टैंडर्ड का, तो लिखना है स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना, forty two into formula one time ही लिखना है, इंटू जीरो पॉइंट एट। क्लियर है। सेकंड बी पार्ट आपने एक्चुअल उसके बाद निकाला था, तो आपको लिखना है एक्चुअल कॉस्ट कैसे निकाला, fourteen five hundred into zero point eight five. Next की बात करेंगे सी, ये अमाउंट कैसे फाइंड आउट किया, तो ये भी स्टैंडर्ड का ही पार्ट है जो आपने न्यू स्टैंडर्ड बनाया था, तो आपको लिखना पड़ेगा स्टैंडर्ड कॉस्ट कितना आएगा, fourteen seven hundred into zero point eight. चलिए मल्टीप्लाई ऑलरेडी करके रखें तो यहाँ से कॉपी कर दो, थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स ये आपका, सॉरी ये यहाँ आएगा ना आपका एक्चुअल का कितना है, क्लियर है। सेकंड वर्किंग हो गई। थर्ड एक और वर्किंग भी आएगी। थर्ड वर्किंग कौन सा सिखाया गया था, ये आपने कहाँ से फाइंड आउट किया, क्रॉस करके निकाला था ना, याद होगा तो। चलिए दिख रहा है, क्रॉस किया था हमने, तो इसमें यही करना पड़ेगा। सिक्स यूनिट का फोर्टी टू, सिक्स यूनिट्स का कितना टाइम लग रहा है, फोर्टी टू आवर्स। तो इसी बेस पे ट्वेंटी वन हंड्रेड यूनिट का कितना, तो आपको क्या सिखाया गया? क्रॉस, और ऐसा एग्जाम में क्रॉस का साइन भी दिखा हुआ है। तो कैसे सिखाया था? Twenty one hundred multiply forty two divide by six, आपका टाइम आ जाएगा। यही सिखाया था ना, ट्वेंटी वन हंड्रेड मल्टीप्लाई करना है आपको फोर्टी टू डिवाइड बाई आपका हो जाएगा सिक्स, कितना आया था? फोर्टीन सेवन हंड्रेड। ये तीन वर्किंग आपके लिए था। क्लियर है? पहले नोट कर लो आप इसको। किसी बच्चे को कोई भी वर्किंग में कोई प्रॉब्लम लग रहा होगा कि हाँ सर प्रॉब्लम लग रही है, नहीं समझ आ रहा, तो ज़रूर मेंशन करना। क्लियर है कि नहीं? नोट करो पहले आप इतना। चलिए नोट कर लिया। आई थिंक हर एक बच्चे ने नोट कर लिया होगा। आपका होमवर्क मैं ऐड कर दे रहा हूँ, होमवर्क ऐड कर रहा हूँ कि आज के सम को लेके मैं कोई भी वेरिएंस नहीं निकाल रहा हूँ, ये आपका हो जाएगा होमवर्क। और आप लोगों को आंसर ज़रूर कमेंट में ऐड करना है। क्या करना है, जो बच्चे रेगुलर कनेक्ट है ज़रूर कर दिया करो, इससे एक आइडिया मुझे भी मिलते रहता है कितने बच्चे कनेक्ट हैं और क्या आंसर आ रहा है। आंसर ये करना है कि आपका लेबर कॉस्ट वेरिएंस कितना आया है, एडवर्स ऐड कर देना, एडवर्स या फेवरेबल जो भी आंसर आएगा आपका। सेकंड लेबर रेट वेरिएंस कितना आया था, लेबर इफिशियंसी वेरिएंस कितना आया था। अब ये बच्चों को डाउट नहीं आना चाहिए सर पता कैसे चलेगा हमारा आंसर राइट है या फिर रॉन्ग है, वो आपको एक मीन्स वेरिफिकेशन करके पता चल जाएगा। Labour cost variance equal to दोनों का प्लस करके आ जाएगा। इतना तो पता है जो बच्चे रेगुलर कनेक्ट है। तो ये काम आपको करना है कि ये ज़रूर मेंशन कर देना, तो मुझे भी एक आइडिया चलता रहेगा कि भाई कितने बच्चों को ये कंप्लीट जैसे आंसर आ जाएगा तो भाई क्लैरिटी हो जाएगी आपको भी और मुझे भी, किसका मतलब जो भी बच्चे कनेक्ट हैं उनको समझ में आ रहा है। क्लियर है कि नहीं? आई थिंक क्लियर कॉन्सेप्ट होगा तो ज़रूर मेंशन करना नीचे कमेंट। क्लियर है? आई थिंक हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर है। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके या अभी तक कोई जो भी क्लासेस हमारी हुई है उसको लेके कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें। या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनको इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।